सभी को जय हिंद। मैं नितिन निकोडे स्वागत करता हूँ आप सभी का आपके अपने YouTube channel mission NCC the way of success में। देखिएगा सुबह के 8 बज चुके हैं, हम लाइव आ चुके हैं। फटाफट सभी कैडेट जल्दी से लाइव आ जाएं। और आज की इस क्लास में कौन कौन प्रेजेंट है सभी मुझे चार्ट बॉक्स में रिस्पॉन्ड करें। तो आज का एक वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्लास होने वाला है। तो भैया आप सभी को पता है कि मैंने आप सभी के लिए 50 डेज स्पेशल क्लास कोर्स मैंने आप सभी के लिए एक लॉन्च किया है, जो कि आप सभी के लिए बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है और उसकी आपको जो है वो पीडीएफ भी मैं प्रोवाइड करता हूँ। तो अगर आप भी इस पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हो तो वीडियो के साथ बने रहिए। तो मैं आपको वीडियो के लास्ट में बता दूंगा कि आप इस पीडीएफ को कैसे डाउनलोड करोगे। तो भैया जितने भी हमारे रेगुलर वाले कैडेट्स है सभी जल्दी से लाइव आ जाएं। तो आप में से ऐसे बहुत सारे कैडेट्स हैं जो कि 2022 में एनसीसी ए, बी और सी सर्टिफिकेट का एग्जाम देने वाले। तो आपको पता नहीं कि आपके एग्जाम में ना कैसे क्वेश्चंस आते हैं, तो वो सारे क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे, टेंशन ना लो। बिल्कुल 50 डेज स्पेशल क्लास है। अगर आप सभी इस क्लासेस को फर्स्ट क्लास से लगातार देख रहे हो तो आज का हमारा 7वां दिन है उस क्लास का। अगर आप लगातार देख रहे हो तो आपको सारी चीजें सीखने को मिल रही होगी। मैंने आप सभी को कल एक होमवर्क दिया था, क्या आप सभी ने उस होमवर्क को पूरा किया है? सभी मुझे चार्ट बॉक्स में रिस्पॉन्ड करें, क्या आप सभी ने उस होमवर्क को पूरा किया है? भाई सभी के चार्ट्स में पढ़ रहा हूं और सभी को रिप्लाई भी दे रहा हूं। ओके चलिए, तो देखिएगा आप में से ऐसे बहुत सारे कैडेट है जो कि पहली बार इस क्लास को देख रहे हैं। अगर आपको सारी क्लासेस देखना है तो मैंने ना एक प्लेलिस्ट बनाया है जिसका नाम है एनसीसी, याद रखेंगे भैया, ncc special class 2022। क्या है भैया प्लेलिस्ट का नाम याद रखेंगे सभी, NCC special class 2, ठीक है, 2022। इसमें मैंने सारी वीडियोस अपलोड कर रखी है। अभी जो मैं लाइव पढ़ा रहा हूँ, इसके बाद जो ये रिकॉर्डेड जो क्लास है मैं इस प्लेलिस्ट में अपलोड करता हूँ, ताकि जब भी आप मान लो 2 साल बाद, 2 महीने, 3 महीने बाद अगर आप इस क्लास को देख रहे हो और आप चाहते हो कि सारी वीडियोस आपको एक ही प्लेलिस्ट में मिल जाए, तो इस प्लेलिस्ट में मैंने सारी वीडियोस अपलोड कर रखी है, आप वहां से पढ़ सकते हो। तो बिल्कुल आज की क्लास स्टार्ट करेंगे। जितने भी प्रेजेंट हो सभी का स्वागत है। Mission NCC model question paper आज का 7 होने वाला है। तो ऑलरेडी हमने 6 क्लास जो है इस प्लेलिस्ट में अपलोड कर रखा है। तो NCC A B C certificate written exam 2022 2022 के रिटन एग्जाम के लिए national integration. तो आज से हमारा एक नया टॉपिक स्टार्ट हो रहा है राष्ट्रीय एकता का। तो उसका आज का हमारा पार्ट 1, इस बात को याद रखेंगे। ऑलरेडी हमने ड्रिल और वेपन ट्रेनिंग के बारे में पढ़ा रखा है, तो वो सारी वीडियो जो है आपको इस प्लेलिस्ट में मिल जाएगी। तो फर्स्ट क्वेश्चन आपके एग्जाम में क्या पूछा जाएगा, सभी को चार्ट बॉक्स में भी आंसर बताना है। तो पहला क्वेश्चन है भैया कि शिक्षक दिवस कब मनाते हैं? तो 5 सितंबर को हम शिक्षक दिवस मनाते हैं, जो कि आप सभी को पता है। उसके बाद में स्वतंत्र भारत के पहले राष्ट्रपति कौन थे? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद साहब। कौन थे भैया? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद साहब जो थे वो भारत के प्रथम राष्ट्रपति थे स्वतंत्र भारत के। नेक्स्ट है, देश का सर्वाधिक साक्षरता वाला राज्य कौन सा है? तो केरल है। ओके, सभी को पता होना चाहिए ये।
वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हर साल आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो भैया काजीरंगा जो नेशनल पार्क है वो आसाम में स्थित है। ओके, जो कि एक सिंग वाला जो गेंडा है ना उसके लिए वो फेमस है। राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम को किसने लिखा था भैया? तो बंकिम चंद्र चटर्जी साहब ने जो है, जो हमारा राष्ट्रीय गीत है वंदे मातरम उसे लिखा था। तो ये 5 क्वेश्चन याद रखेंगे सभी, 5 बार के लिए आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है राष्ट्रीय एकता किसे कहते हैं? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है। national integration किसे कहेंगे, जो कि 5 मार्क के लिए आपके एग्जाम में आने वाला क्वेश्चन है। तो इसकी दो परिभाषा है भैया। राष्ट्रीय एकता एक मनोवैज्ञानिक प्रक्रिया है, एक भावना है, ठीक है, जो किसी राष्ट्र अथवा लोगों को देश में भाईचारा अथवा राष्ट्र प्रेम एवं अपनत्व की भाव प्रदर्शित करती है। यानी कि सिंपल सी बात है, ठीक है। राष्ट्रीय एकता हम किसे कहेंगे? मान लो आप किसी देश में रहते हो, ठीक है, देश यानी कि राष्ट्र, अगर उस राष्ट्र के लोग एक दूसरे के साथ अगर मिलके रहते, एक दूसरे के प्रति वो प्रेम रखते हैं, राष्ट्र के प्रति अगर प्रेम रखते हैं, तो उसी को ही हम क्या कहेंगे? तो राष्ट्रीय एकता कहेंगे, ठीक है। सिंपल सी बात है भैया, ये जो है हमारा भारत देश है, ठीक है, इस तरीके से मैंने यहाँ पे एक ड्राइंग निकाला है, ठीक है। तो मान लो इस हमारे भारत देश में बहुत सारी जाति है, बहुत सारे हमारे धर्म है, ठीक है, हमारे भारत देश में बहुत सारे भाषा है हमारे देश में, ठीक है, बहुत सारे प्रांत है हमारे भारत देश में, ठीक है। अगर ये सारे के सारे जो लोग हैं अगर वो एक दूसरे के साथ मिलकर रहते हैं तो उसी को ही हम राष्ट्रीय एकता कहेंगे, सिंपल सी बात, ओके। अगर दूसरी परिभाषा हम देखने की कोशिश करेंगे राष्ट्रीय एकता की, तो ये सारी चीजें मैंने बेसिक क्लासेस में बिल्कुल पढ़ा रखी है स्टेप बाय स्टेप। आप उस बेसिक कोर्स को भी देख लीजिएगा जो हमारी 7 बजे क्लास चलती है, ठीक है, 7 PM, रात को 7 PM class चलती है बेसिक कोर्स की, उसमें मैं बिल्कुल छोटे बच्चों के जैसे पढ़ाता हूँ। तो नेक्स्ट दूसरी परिभाषा हम लिखेंगे, राष्ट्रीय एकता का मतलब होता है राष्ट्र के सभी घटकों में भिन्न भिन्न विचारों और विभिन्न आस्थाओं के होते हुए भी आपसी प्रेम, एकता और भाईचारों को बना रखना, ठीक है। वही मैंने बताया था, ठीक है। हमारे जो समाज होता है, हमारा जो राष्ट्र होता है, हमारा जो देश है, उस देश में सभी लोग हैं, बहुत सारे धर्म के लोग, बहुत सारे जाति के लोग, बहुत सारे पंथ के लोग, ठीक है, बहुत सारे प्रांत के लोग। तो अगर वो सभी लोग अपने एक दूसरे के साथ मिलजुल कर रहते हैं और एक दूसरे के प्रति वो प्रेम की भावना रखते हैं और राष्ट्र के प्रति अगर वो प्रेम की भावना रखते हैं तो उसी को ही जो है हम राष्ट्रीय एकता कहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय एकता में आने वाली बाधाएं लिखो। तो राष्ट्रीय एकता में बाधा डालने वाले तत्व जो कि 5 मार्क के लिए आपके एग्जाम में पूछा जाएगा भैया। सबसे पहला तो ये भाषा, उसके बाद है जातिवाद, निरक्षरता, सांप्रदायिकता, क्षेत्रवाद, उग्रवाद और सामाजिक असमानता, ठीक है। तो ये सारे के सारे क्या है? तो भैया ये राष्ट्रीय एकता में बाधा डालने वाले तत्व है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है भैया, क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने वाला है, ओके। 5 मार्क का क्वेश्चन है। अब ये कैसे बाधा डालते हैं उसके ऊपर तो मैंने ऑलरेडी बेसिक कोर्स में मैंने सारी चीजें बिल्कुल बेसिक बेसिक तरीके से बताया है, ठीक है। अब आपको क्या बताऊं, छोटे बच्चे को कैसे पढ़ाते हैं वैसे मैंने बेसिक कोर्स में बताया हुआ है। तो आप यूट्यूब पे सर्च करिएगा कि मिशन एनसीसी बेसिक कोर्स, आपको उस प्लेलिस्ट में सारी वीडियोस मिल जाएगी, या प्लेलिस्ट में आप चले जाना एनसीसी बेसिक कोर्स 2022 क्लिक करना और वहां से देख लेना। ओके, चलिए, ये तो सिर्फ क्वेश्चन आंसर वाली क्लास एक स्पेशल क्लास है। उसके बाद है निम्नलिखित दिवस कब मनाए जाते हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, 5 मार्क का क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाएगा भैया। तो भारतीय गणतंत्र दिवस जो है हम 26 जनवरी को मनाते हैं, बिल्कुल आप सभी को पता है, बहुत आसान क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन है भैया कि शहीद दिवस कब मनाते हैं, तो 30 जनवरी को जो है हम शहीद दिवस मनाते हैं। अंतरराष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाते हैं, स्पेशली याद रखेंगे 8 मार्च को जो है वो अंतरराष्ट्रीय महिला दिवस हम मनाते हैं। अंतरराष्ट्रीय योग दिवस हम कब सेलिब्रेट करते हैं, तो 21 जून को जो है वो अंतरराष्ट्रीय योग दिवस हम मनाते हैं। राष्ट्रीय खेल दिवस हम कब मनाते हैं, नेशनल स्पोर्ट्स डे हम कब सेलिब्रेट करते हैं, तो 29 अगस्त को जो है हम नेशनल स्पोर्ट्स डे सेलिब्रेट करते हैं। उस दिन जो है वो मेजर ध्यानचंद साहब की जयंती भी है। ओके, तो ये बातें याद रखना है आप सभी को। चलिए, अगर आप सभी को वीडियो अच्छा लग रहा हो तो सेशन को लाइक भी किया करो, सभी के चार्ट्स मैं पढ़ रहा हूं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है किसी भी देश के विकास के लिए राष्ट्रीय एकता क्यों आवश्यक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट भैया। तो किसी भी देश के विकास के लिए राष्ट्रीय एकता क्यों आवश्यक है, ओके, 5 मार्क का क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा। सबसे पहले तो देश की संप्रभुता और क्षेत्रीय अखंडता को बनाए रखने के लिए किसी भी देश के लिए राष्ट्रीय एकता आवश्यक है। उसके बाद में देश में शांति और सौहार्द बनाए रखने के लिए, मान लो भैया आपका एक देश है, ठीक है, आपके देश में बहुत सारे धर्म है, बहुत सारे जाति है, बहुत सारे पंथ है, बहुत सारे लोग हैं, ठीक है। अगर वो लोग एक दूसरे के साथ बिल्कुल मिलके नहीं रहेंगे तो उस देश में क्या होगा, झगड़े लगते रहेंगे, ठीक है, एक दूसरे बिल्कुल चिल्लाना, शांति नहीं रहेगी, एक दूसरे के लोग खून करने लगेंगे, मारपीट करने लगेंगे, तो इससे क्या होता है, तो देश में वो शांति नहीं रहती है, ठीक है। इसलिए किसी भी देश में ना राष्ट्रीय एकता बहुत जरूरी है, उस देश के सभी लोग एक दूसरे के साथ मिलके रहे, ये बहुत जरूरी है, ठीक है। तो उसी के वजह से देश में शांति और सौहार्द जो है वो बनाया रहता है। उसके बाद में देश की जो प्रगति है वो भी जो है, देश के विकास भी जो है वो राष्ट्रीय एकता की वजह से होता है। देश में जो है वो गरीबी और निरक्षरता का उन्मूलन के लिए राष्ट्रीय एकता जरूरी है। आंतरिक सुरक्षा और कानून व्यवस्था को बनाए रखने के लिए भी जो है वह राष्ट्रीय एकता आवश्यक है। संस्कृति एवं धर्म के विकास के लिए भी जो है वह राष्ट्रीय एकता आवश्यक है। उसी के साथ साथ जो है वो औद्योगिक विकास और औद्योगिक आर्थिक विकास और औद्योगिक प्रगति के लिए भी राष्ट्रीय एकता आवश्यक है। राष्ट्र की गरिमा और राष्ट्र के सम्मान के लिए भी राष्ट्रीय एकता जरूरी है। समाज सुधार, लोक कल्याण के लिए भी जरूरी है। तकनीकी ज्ञान और सांस्कृतिक आदान प्रदान के लिए भी जरूरी है। और विदेशी निवेश को आकर्षित करने के लिए और निर्यात को बढ़ावा देने के लिए जो है वह राष्ट्रीय एकता आवश्यक है, ठीक है।
भैया आप सभी को पता है कि हमारे देश में जो भी उगता है, ठीक है, जो भी मान लो ग्रेन है, कोई धान्य है या कोई भी चीजें हमारे देश में सबसे ज्यादा उगती है, तो हम उसे क्या करते हैं, तो निर्यात करते हैं, यानी कि हम उन चीजों को दूसरी कंट्रीज में बेचने का काम करते हैं, ठीक है, एक्सपोर्ट करने का काम करते हैं। तो ये एक्सपोर्ट कब होगा, निर्यात कब होगा, जब हमारे देश में अगर राष्ट्रीय एकता होगी, यानी कि हमारे देश के जितने भी लोग हैं वो आपस में एक दूसरे के साथ मिलके रहेंगे, तो हमारे देश से जो है वो बहुत सारा जो चीज है वो एक्सपोर्ट भी हो सकती है। सिंपल सी बात है यार, एक बात मुझे बता दो, मान लो भैया आप एक आपस में आपकी फैमिली है, ठीक है, ये भैया मान लो आपकी 5 लोगों की आपकी एक फैमिली है, ठीक है, घर के मेंबर ही है। अगर घर के मेंबर अगर आपस में बात नहीं करते, ठीक है, झगड़ा लगाओ या कुछ भी चीजें हो गई है, तो कैसे माहौल होता है घर का, ठीक है। क्या वो परिवार एक परिवार है, ठीक है, क्या वो परिवार तरक्की कर पाएगा अगर उसके आपस के ही लोग उनके उन आपस में ही उनकी बनती नहीं है, वो एक दूसरे के साथ बात नहीं करते, एक दूसरे को सपोर्ट नहीं करते, तो क्या वो परिवार डेवलप हो पाएगा, वो परिवार तरक्की कर पाएगा? नहीं कर पाएगा, ठीक है। उसी तरीके से वो किसी भी देश, यहाँ पे तो मैंने परिवार का एग्जाम्पल दिया है, चाहे आप वहां पे मोहल्ले का ले सकते हो, आपके सोसाइटी का ले सकते हो, हम बात कर रहे हैं भैया देश की, राष्ट्र की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो इसीलिए जो है वो राष्ट्र में जो है वो राष्ट्रीय एकता आवश्यक होना बहुत जरूरी है। आपके परिवार में एकता होनी बहुत जरूरी है। अगर आपके परिवार में एकता है तो दूसरा आपकी तरफ कोई उंगली नहीं उठा सकता। अगर आपके परिवार में एकता नहीं है ना, तो आपको कोई भी आके ऐसे मचल के चला जाएगा, पता भी नहीं चलेगा। नेक्स्ट, आगे आगे की ओर बात करेंगे। निम्नलिखित राज्यों की राजधानी लिखो, बहुत इंपॉर्टेंट, ठीक है। मान लो आपको इस क्वेश्चन, ये बेसिक क्वेश्चन है, इसके आंसर तो आपको आते ही है, मुझे पता है ये इसके आंसर आते हैं, लेकिन कई बार आप भूल जाते हो, इसके लिए आपको याद होना जरूरी है। ये एग्जाम में आने वाले क्वेश्चन है, खास करके जो ए और बी वाले कैडेट्स है ना, उनके एग्जाम में ये क्वेश्चन आएगा। तो महाराष्ट्र की जो राजधानी है भैया मुंबई है। सभी चार्ट बॉक्स में बताया करो, जितने भी देख रहे हो ना सभी चार्ट बॉक्स में आंसर भी लिखा करो यार। उत्तर प्रदेश यूपी की राजधानी है भैया लखनऊ, उत्तराखंड की राजधानी है देहरादून, कर्नाटक की राजधानी है बेंगलुरु और मध्य प्रदेश की जो राजधानी है वो है भोपाल, ठीक है। तो 5 मार्क का क्वेश्चन है, बहुत आसान क्वेश्चन है, लिख देना आंसर। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय एकता का उद्देश्य लिखो, ठीक है। राष्ट्रीय एकता शिविर का उद्देश्य लिखो। राष्ट्रीय एकता शिविर, national integration कैंप, जिसे एनआईसी, मुझे बता दो भैया कि आप जब एनसीसी में होते हो ना तो एनआईसी के बारे में आपने सुना होगा, एक नेशनल लेवल का कैंप होता है जिसे national integration कैंप कहा जाता है, एनआईसी। तो ये जो कैंप है ना वो कंडक्ट क्यों कराया जाता है, ये कैंप ऑर्गेनाइज क्यों कराया जाता है? तो ये एक नेशनल लेवल का कैंप है, तो ऑब्वियस सी बात है एक नेशनल लेवल पे ये कैंप होता है, यानी कि दूसरे दूसरे देश में, दूसरे दूसरे राज्य में ये कैंप होता है, ठीक है, एनआईसी कैंप। तो ये एनआईसी कैंप ऑर्गेनाइज क्यों किया जाता है, कंडक्ट क्यों कराया जाता है एनसीसी के द्वारा? तो इसमें जो है वो एनसीसी कैडेट्स, राष्ट्रीय एनसीसी कैडेट में जो है वो राष्ट्रीय भावना का एक विकास होता है। उसके बाद में विविध प्रांतों की भाषा, लोगों से मिलना जुलना, उनकी संस्कृति, रहन सहन, भावना व विचारों से अवगत होना तथा एकता हम की एक भावना का विकसित होता है, ठीक है।
सांस्कृतिक, धार्मिक, भौगोलिक और पर्यावरण की बाधाओं के बावजूद भी राष्ट्रीय एकता को बढ़ावा देना और साथ में युवाओं में देश की विविध संस्कृति विरासत के प्रति जागरूकता उत्पन्न करना। ओके, तो ये आपके एग्जाम में क्वेश्चन आएगा तो ये आपको आंसर लिखना है। अब मैं बता देता हूं आपको आसान सी भाषा में। देखिएगा जो एनआईसी कैंप होता है वो क्यों कंडक्ट किया जाता है। मान लो भैया मैं हूं यूपी का, मैं कहाँ का हूं, मैं हूं भैया यूपी का। जो एनआईसी का जो कैंप होता है वो चलता है भाई महाराष्ट्र में। ओके, तो ये नेशनल लेवल का कैंप है तो ऑब्वियसली बात है दूसरे राज्य में चलेगा। जब मैं यूपी का हूं, मेरे जितने भी कैडेट्स होंगे हम यूपी वाले, वो जाएंगे भैया महाराष्ट्र में। किस लिए जाएंगे? तो ये कैंप करने के लिए, जो national integration जो कैंप होता है वो करने के लिए हम कहाँ पे जाएंगे, महाराष्ट्र में जाएंगे। तो हम जैसे ही महाराष्ट्र में जाएंगे तो हमें महाराष्ट्र के बारे में थोड़ी बहुत चीजें हमें सीखने को मिलेगी। ओके, हम महाराष्ट्र के कल्चर के बारे में जान सकते हैं कि वहां का कल्चर कैसा है, वहां के जो लोग है वो कपड़े किस तरीके से पहनते हैं, वहां का जो फूड है, वहां के जो महाराष्ट्र के जो लोग है वो खाना कैसे खाते हैं, यानी कि खाने में क्या क्या खाते हैं। ओके, खाना कैसे खाते हैं, खाना तो हाथ में ही खाते या कांटा चम्मच से खाते हैं। ओके, लेकिन खाने का उनका तरीका है, जो फूड है वो कैसा है, जो हमारे यूपी में जो फूड है क्या वही महाराष्ट्र में खाते हैं, ठीक है। जो हमारे यूपी में जो भी खाते होंगे भाई अनाज चावल जो भी है, क्या वो भी महाराष्ट्र में सेम उसी तरीके से खाते हैं, वो हमें पता चलता है कि भैया जो महाराष्ट्र की जो लैंग्वेज है, जो मराठी है, ठीक है, उसके बारे में आपको पता चलता है, नहीं भाई महाराष्ट्र की जो लैंग्वेज है वो मराठी है। तो कुछ आपको जो महाराष्ट्र के जितने भी एनसीसी के कैडेट्स होंगे तो आप उस कैंप में जब आओगे तो आप एक दूसरे के फ्रेंड बनोगे, ऑब्वियस सी बात है, ठीक है। सारे कैडेट्स आप मिलजुल के रहते हो तो आपस में एक फ्रेंडशिप बनती है, ठीक है। ये भी एक मुख्य उद्देश्य होता है वहां पे एक दूसरे के साथ आपको फ्रेंडशिप कराना। तो फिर वहां के आपको सभी चीजों के लोक कला क्या है, वहां का डांस क्या है, वहां के लोग गाने कैसे सुनते हैं, वहां की संस्कृति क्या है, तो ये सारी चीजें आपको ना जानने का मौका मिलता है। ये कब मौका मिलता है? एक एनआईसी कैंप के द्वारा, ठीक है। तो फिर आप सभी आपस में फ्रेंड्स बनते हो, फिर जो महाराष्ट्र के जो कैडेट्स होंगे वो आपके यूपी के बारे में जानते हैं, ठीक है। तो ऐसे क्या होता है, एक दूसरे के साथ हम मिलके रहते हैं, एक दूसरे के साथ कनेक्टेड रहते हैं। फिर भैया मान लो आगे चल के मैं तो हूँ यूपी का, अब जो मेरे महाराष्ट्र के जितने भी कैडेट्स मेरे फ्रेंड बने हैं उनका कोई काम होता है, वो यूपी में आते हैं तो वो मेरे घर में ठहर सकते हैं, ठीक है। तो वो क्या होता है, तो हमारी एक आपस में फ्रेंडशिप होती है, तो इससे क्या होता है कि एक राष्ट्रीय एकता जो है वो बनी होती है हमारे देश में। ओके, तो यही चीजें होती है जो बेसिक चीजें आप सभी को उस कैंप में भी पढ़ाई जाती है। और सिंपल सी बात जो है मैंने आपको बता दिया था कि वो एनआईसी का मुख्य उद्देश्य क्या होता है। ओके, तो यही है। चलिए नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन है भैया कि भारत के राष्ट्रीय प्रतीक लिखो। तो भैया भारत का जो राष्ट्रीय ध्वज है वो क्या है? तो तिरंगा है। भारत का जो राष्ट्रीय चिन्ह है वो क्या है? तो अशोक स्तंभ है। भारत का राष्ट्रीय गान क्या है? तो भैया जनगण मन है, याद रखें। भारत का जो राष्ट्रीय पुरस्कार है, सर्वोच्च राष्ट्रीय पुरस्कार, तो वो है भैया भारत रत्न, ठीक है। तो ये सिविलियन में दिया जाता है भारत रत्न। उसके बाद में भारत का जो राष्ट्रीय गीत है वो है वंदे मातरम, ओके। तो 5 मार्क के लिए क्वेश्चन आएगा, बहुत आसान है लेकिन याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है भैया, राष्ट्र निर्माण के हित में क्या नहीं करना चाहिए? आप सभी चाहते हो भैया कि मेरा जो देश है भारत देश, वो जल्द से जल्द तरक्की करे, वो आगे बढ़े, तो आपको ऐसी कुछ बातें जो कि नहीं करनी चाहिए। आप चाहते हो कि आपका जो भारत देश है वो बहुत जल्द से जल्द तरक्की करे, तो आपको ऐसी कुछ चीजें है जो कि आपको नहीं करना है। तो क्या नहीं करना है? सबसे पहले तो भैया नशीली दवाओं का सेवन नहीं करना है, ठीक है, नहीं करना है, ओके। उसके बाद में दहेज नहीं मांगना है। जब आप शादी करोगे तो उस समय में दहेज नहीं मांगो, ना तो आप गर्ल्स हो तो ना दहेज दो, ना बॉयज हो आप तो ना गर्ल्स ना दहेज दो, ठीक है, ना तो लेना है ना तो देना है। उसके बाद में अवैध यौन संबंध नहीं बनाना है। उसके बाद में असामाजिक गतिविधियों में लिप्त नहीं होना है कभी भी, ठीक है। अगर कोई बोलता है कि चलो भाई बिल्कुल बनेंगे, आतंकवादी बनेंगे, ठीक है, उस गैंग में शामिल होंगे, ये करेंगे वो करेंगे, ऐसी असामाजिक गतिविधियों में कभी लिप्त नहीं होना है। उसके बाद में पिछड़े वर्ग के लोगों का शोषण नहीं करना है, ठीक है। हमारी आदत होती है भैया, जो मान लो गरीब लोग दिखते हैं तो हम क्या करते हैं और उनसे काम करवाते हैं, ठीक है, तो ऐसे नहीं करना है। मान लो आप पैसे भी दे रहे हो तो उतना भी आप उनका शोषण ना करो, ओके। उसके बाद में जो छोटे बच्चे होते हैं, जो 18 साल से कम छोटे छोटे बच्चे होते हैं, तो उनसे श्रम ना करवाए, ये बात याद रखेंगे। और परीक्षा में अनुचित साधनों का प्रयोग ना करें। जब भी आप एग्जाम लिखने जाओगे तो वहां पे कोई कॉपी या इसका देखना उसका देखना, ये आपको नहीं करना है। और किसी भी तरह का ना भ्रष्टाचार करना है, ठीक है, ना तो किसी को पैसे देना है ना तो किसी से पैसे लेना है। समाज के पिछड़े वर्ग के संबंधित लोगों की मदद किया करो, अगर होता है तो किया करो, नहीं होता है तो कोई दिक्कत नहीं, ओके, लेकिन ट्राई तो कर सकते हो। उसके बाद भैया असामाजिक तत्व और उनकी गतिविधियों की सूचना पुलिस को या प्रशासन को दे। मान लो आपको ऐसा लगता है कि किसी भी जगह पे कोई गलत काम हो रहा है तो तुरंत जो है आपको उसकी सूचना जो है वो पुलिस कर्मियों को देना चाहिए। सामाजिक कल्याण, सरकारी और गैर सरकारी कार्यक्रमों में अपना योगदान दें। तो भैया जो सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट के तरफ से जो भी प्रोग्राम्स ऑर्गेनाइज होते हैं, जो भी चाहे वो एनजीओ के द्वारा हो, नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा या गवर्नमेंट के द्वारा, तो कोई भी प्रोग्राम हो, मान लो भैया आप विलेज लेवल पे रहते हो तो वहां पे ट्री प्लांटेशन होता है, ब्लड डोनेशन का कैंप होता है, प्लस पोलियो का कैंप होता है, ठीक है, बहुत सारे कैंप होते हैं। अभी वैक्सीन का कैंप चल रहा है, ठीक है, वैक्सीन लगवाना कोविड-19 का, तो वैसे कामों में ना आपको थोड़ा सा हेल्प करना है उन लोगों की भी, ओके, या कम से कम वहां पे पार्टिसिपेट करना है, थोड़ा लोगों को बताना है उसके बारे में, तो ये काम आपको करना है। उसके बाद में स्वयं शिक्षित हो या खुद तो शिक्षित होना ही चाहिए और अन्य लोगों को भी शिक्षित होने के लिए आपको मोटिवेट करना है। मान लो आपकी कोई छोटे भाई है, छोटे बहन है जो कि स्कूल नहीं जाते वो, तो आप ट्राई करो उनको सही तरीके से आप ही पढ़ाओ, थोड़ा सा उनको एजुकेशन के बारे में उनके अंदर इंटरेस्ट डेवलप करो ताकि वो भी पढ़ सके, ठीक है। तो ये आपको काम करना है। उसके बाद में जो राष्ट्रीय संपत्ति है भैया उसकी रक्षा हमें करनी है, चाहे वो आप बस से सफर कर रहे हो, चाहे वो ट्रेन से सफर कर रहे हो, चाहे किसी भी पार्क में, ठीक है, कोई बेंचेस लगे हो, ठीक है, या कहीं भी, ठीक है, तो उसकी आपको क्या करना है, रक्षा करना है। रक्षा नहीं कर पा रहे हो तो कोई दिक्कत नहीं है, ना करो तो ना करो, लेकिन भैया जब भी आप ट्रेन से जाओगे तो ट्रेन की सीटें फाड़ना, बस में जा रहे हो तो बस की सीटें फाड़ना, बेंचेस पे गंदा करके रख देना, किसी गार्डन में जा रहे हो, किसी पार्क में जा रहे हो तो वहां पे गंदा करके रख देना, किसी धार्मिक स्थल पे जा रहे हो तो वहां पे जो है गुटखा खा के थूकना, तो ये सारी चीजें नहीं करना है, ओके। उसके बाद में बिजली की चोरी ना करे, वो सरकारी वाहन में बिना टिकट प्रवेश ना करे, ठीक है। जब भी आप चाहे वो बस से ट्रैवल करो, ट्रेन से ट्रैवल करो, तो भैया बिना टिकट प्रवेश नहीं करना चाहिए, यात्रा नहीं करना चाहिए, ओके। तो ये कुछ बातें जो कि हमें नहीं करना चाहिए। हम चाहते हैं हमारे देश की तरक्की हो, हमारे देश का विकास हो, तो ये बातें आपको नहीं करना है, ओके। 5 मार्क का क्वेश्चन है, एग्जाम में आने वाला क्वेश्चन है, रट लो सभी, यहाँ पे लिख रहा हूं मैं, रट लो, एग्जाम में आने वाला क्वेश्चन है, रट लेना है सभी को, ओके। चलिए अब भैया बात करेंगे पीडीएफ के बारे में। आप में से ऐसे बहुत सारे कैडेट्स हैं जो कि बोल रहे हैं कि सर हम इस पीडीएफ को कैसे डाउनलोड करोगे। अगर आप इस पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हो तो सबसे पहले आपको गूगल पे सर्च करना होगा missionncc.com, missionnc.com, ठीक है। इस तरीके से आप सर्च करोगे, ये हमारी ऑफिशियल वेबसाइट है, यहाँ पे जाना है। यहाँ से जो है आप जैसे आप वेबसाइट में जाओगे वहां से आपको मेन्यू में जाना है, मेन्यू में से आपको जाना है कॉमन सब्जेक्ट, क्योंकि आपका जो national integration है वो भैया कॉमन सब्जेक्ट में आता है। कॉमन सब्जेक्ट से जो है आपको जाना है national integration, national integration, ठीक है। तो अगर आप ऐसे चले जाते हो ना तो यहाँ पे आपको सारी पीडीएफ्स मिल जाएगी, ठीक है, सारी पीडीएफ्स आपको मिल जाएगी। सारा जो है मैं यहाँ पे जो भी पढ़ा रहा हूँ ना वो सारा का सारा जो डेटा है ना मैंने इस वेबसाइट पे अपलोड कर रखा है। आपको जाना है सिर्फ वेबसाइट पे और अपने पास एक पेन और नोटबुक लेके जाना है और जो भी मैंने वहां पे पढ़ा रखा है वो सारा का सारा अपने नोटबुक पे उतार लेना है, बिल्कुल वैसे की वैसे कॉपी पेस्ट मैंने वेबसाइट पे अपलोड कर रखा है, ठीक है। आप जाओ वहां पे आपको national integration के बारे में तो मिलेगा ही, आपको ड्रिल के बारे में मिलेगा, वेपन ट्रेनिंग के बारे में मिलेगा, field craft, battle craft, map reading, सारी चीजों के बारे में आपको मिलने वाला है वहां पे, ठीक है। तो स्टेप क्या है भैया, आप missionnc.com आप सर्च करेंगे गूगल पे, वहां से आप मेन्यू में जाएंगे, वहां से आप कॉमन सब्जेक्ट चूज करेंगे, फिर आपको जाना है national integration और वहां पे सारी चीजें लिखी हुई है, अपने नोटबुक पे लिख लेना है और वहां से भी आप पढ़ सकते हो, ठीक है। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दिया है, सबसे आसान तरीका है कि आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है उसके ऊपर क्लिक करो, सीधा चले जाओ, ठीक है, वेबसाइट पर, वहां से डाउनलोड कर लेना। आगे बात करेंगे, सभी के चार्ट्स मैं पढ़ रहा हूं एवरीवन। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है प्रमुख समाधि स्थल एवं संबंधित व्यक्तियों के नाम लिखो। तो भैया महात्मा गांधी जी की समाधि जो है वो दिल्ली में है, तो महात्मा गांधी जी के समाधि को किस नाम से जाना जाता है? तो राजघाट। लाल बहादुर शास्त्री साहब के समाधि को जो है वो विजय घाट के नाम से जाना जाता है। चौधरी चरण सिंह के चौधरी चरण सिंह साहब के समाधि को स्थल को जो है वो किसान घाट के नाम से जाना जाता है। राजीव गांधी साहब के समाधि स्थल को जो है वो वीर भूमि के नाम से जाना जाता है। और जो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद साहब है उनके समाधि स्थल को जो है वह महाप्रयाण के नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो ये सारी चीजें आपको पता होनी चाहिए। ये क्वेश्चन है जो कि आज के हमने 10 क्वेश्चन डिस्कस किए थे। तो जितने भी कैडेट्स 2022 में आप सभी एग्जाम देने वाले हो 2022 में A B C का, तो आप सभी को ऑल the best. Paper पूरा सॉल्व करना। तो आज का है भैया हुआ है हमारा national integration का पार्ट 1, ठीक है। national integration का आज हमने पढ़ा है आपको पार्ट 1, ठीक है। इसके पार्ट 2, पार्ट 3 और आने वाले, टेंशन ना लो, सारी चीजें बिल्कुल। ये 10 क्वेश्चन हमने बताए थे। मैं चाहता हूं कि ये 10 क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क है। क्या है भैया? तो ये आपके लिए होमवर्क है। तो ये मैं आपको कल पूछने वाला हूं कि आप पूरा किए हो या नहीं किए हो। तो जो भी आज मैंने पढ़ाया है बिल्कुल अभी 9 बजे तक आप इसको पूरा रट लीजिए, पूरा अपने दिमाग में रख लीजिए, पूरा याद कर लीजिए, ताकि एग्जाम के समय में आपको हेल्प हो। और बिल्कुल आलस नहीं करना है, ठीक है। आज का काम है आज पूरा कर दो, होमवर्क है आप सभी के लिए, ओके। सभी के चार्ट्स मैं पढ़ रहा हूं, टेंशन ना लो। और आप बहुत सारी वीडियोस देखना चाहते हो, ठीक है, आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक भी कर दीजिए। और आप चाहते हो कि इस वीडियो का आप ऐसे वीडियो और देखना चाहते हो तो मैंने प्लेलिस्ट बनाया है जिसका नाम है NCC special class 2022, ठीक है। इस प्लेलिस्ट में आप सभी को सारी वीडियोस मिल जाएगी। इस प्लेलिस्ट का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया है, ठीक है। चलिए अब भैया जो रेगुलर वाले कैडेट्स है वो जा सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे हमारी क्लास जो है वो समाप्त हो चुकी है, ओके। और आप कुछ एक्स्ट्रा जानना चाहते हो तो रुक सकते हो। देखिएगा आप में से ऐसे बहुत सारे कैडेट्स हैं जो कि 2022 में एनसीसी A, B और C certificate का एग्जाम देने वाले। तो आपके एग्जाम में पता है कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं? तो आपके एग्जाम में सेम ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जी हाँ, ये पैटर्न होता है भैया आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछने का, सेम टू सेम ऐसे ही। आपको लगेगा कि रियल एग्जाम ना आप घर पे दे रहे हो, ऐसे रियल एग्जाम, ठीक है। लेकिन एक पेड कोर्स है, ठीक है। तो बी सर्टिफिकेट के कोर्स में ना आप सभी को टोटल मिलने वाले 8 क्वेश्चन पेपर, उनके 8 आंसर शीट, 2 प्रैक्टिकल paper, 6 topic wise notes, 20 से क्वेश्चन बैंक। क्या है क्या है भाई, सिंपल से बता देता हूँ। तो ऐसे जो है वो 8 मॉडल क्वेश्चन पेपर आप सभी को मिलने वाले बी सर्टिफिकेट के कोर्स में, उनके 8 आंसर शीट भी आपको मिलने वाली है, 2 practical paper, 6 topic wise notes, 20 question bank. अगर आप सभी ये सारी चीजें पढ़ लेते हो ना तो मैं यकीनन बोल सकता हूँ कि आप आपके बी सर्टिफिकेट के एग्जाम में ना अल्फा ए ग्रेड से पास होगे। ये मेरा आप सभी से वादा है, ओके। अगर आप इस कोर्स को परचेज करना चाहते हो तो ये नंबर है, इस नंबर पे हाई मिशन एनसी इस तरीके से एक मैसेज भेज सकते हो।
अब बात करेंगे भैया, आप में से ऐसे बहुत सारे कैडेट्स हैं जो कि 2022 में ना सी सर्टिफिकेट का एग्जाम देने वाले। तो भैया सी सर्टिफिकेट के एग्जाम कोर्स में ना आप सभी को ऐसे टोटल 10 क्वेश्चन पेपर मिलेंगे। जी हाँ, टोटल 10 क्वेश्चन पेपर भैया, ये 10 सिर्फ बस है आपका एग्जाम क्लियर करने के लिए। ओके, तो जिसमें से ये 10 क्वेश्चन पेपर होंगे, 10 आंसर शीट होंगे, 2 practical paper, 6 topic wise note, with question bank होगा। ये सारी चीजें अगर आप पढ़ के जाओगे ना, इनको रट के जाओगे ना, 3 घंटे की प्रैक्टिस करके जाओगे ना, तो आप आपके सी सर्टिफिकेट के एग्जाम में ना ए ग्रेड से पास होंगे। ये मेरा वादा है आप सभी से। लेकिन एक इसकी फीस है भैया 199 रुपीज। ओके, अगर आप इस कोर्स को परचेज करना चाहते हो तो आपको करना क्या पड़ेगा। देखिए, अगर आप इंटरेस्टेड हो, इस कोर्स को परचेज करना चाहते हो ना, तो सबसे पहले आप सभी को ना इस व्हाट्सएप नंबर पे हाई मिशन एनसीसी एक मैसेज भेजना है। जैसे आप मैसेज भेजोगे मिशन एनसीसी को, तो मिशन एनसीसी की तरफ से आपको एक पेमेंट का ऑप्शन आएगा, जिसमें आपको फोन पे, गूगल पे, पेटीएम, यूपीआई, व्हाट्सएप पे, ये सारे के सारे डिजिटल पेमेंट मोड से इनके द्वारा आप आपका पेमेंट कर सकते हो। जैसे आपका पेमेंट सक्सेसफुल होता है, ठीक है, तो ये सारे पेमेंट के ऑप्शन है, इनके द्वारा आपको पेमेंट करना है। जैसे ही आपका पेमेंट सक्सेसफुल होता है तो उसका एक स्क्रीनशॉट निकाल के मुझे भेज देना है। कुछ ही समय में आपके क्वेश्चन पेपर, आपके आंसर शीट, आपके नोट्स, ये सारे के सारे पीडीएफ फाइल में आपके व्हाट्सएप पर आएंगे। ठीक है, पीडीएफ फाइल में आपके व्हाट्सएप पर आएंगे। पेपर का जो लैंग्वेज होगा वो हिंदी होगा और पेपर जो है वो आर्मी विंग वाले कैडेट्स के लिए। अगर आप नेवी और एयर वाले हो तो आपको कॉमन सिलेबस मिलेगा, स्पेशलाइज नहीं मिलेगा। अगर आप आर्मी विंग के कैडेट हो तो आपको सारी चीजें मिलने वाली है, कॉमन सब्जेक्ट भी मिलेगा, स्पेशलाइज भी मिलेगा। और मैंने एक मिशन एनसीसी का व्हाट्सएप ग्रुप बनाया है भैया, ठीक है, और इस व्हाट्सएप ग्रुप में वही बच्चे ज्वाइन है जिन्होंने इस कोर्स को परचेज किया है। अगर आप सभी मेरे साथ मेरे व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ना चाहते हो तो आपको इस कोर्स को परचेज करना होगा। अब इस व्हाट्सएप ग्रुप में जितने भी बच्चे ज्वाइंट है उन सभी को मैं जो भी सुबह शाम पढ़ाता हूँ ना, वो सारा का सारा जो पीडीएफ है मैं इस व्हाट्सएप ग्रुप में भेजते रहता हूँ, क्योंकि इस व्हाट्सएप ग्रुप में जितने भी बच्चे हैं वो सही तरीके से पढ़ सके, उनकी प्रिपरेशन और अच्छे से हो सके, इसलिए इस व्हाट्सएप ग्रुप में मैं सारी चीजें भेजता हूँ। अगर आप भी मेरे साथ व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ना चाहते हो तो आप इस कोर्स को परचेज कर सकते हो। ओके, अब क्वेश्चन पेपर परचेज के रिलेटेड अगर आपका कोई भी डाउट हो तो आप मेरे साथ कॉल पे भी बात कर सकते हो। देखिएगा मैंने यहाँ पे कॉन्टैक्ट नंबर दिया है भैया, आप मेरे साथ कॉल पे बात कर सकते हो, उसके बाद इस क्वेश्चन पेपर को परचेज कर सकते हो। पहले इंक्वायरी कर लेना, उसके बाद क्वेश्चन पेपर को परचेज कर लेना, ठीक है। कॉल पे भी आप मेरे साथ बात कर सकते हो, नंबर तो आपके सामने है। ओके, चलिए, और भैया मैं यकीनन बोलूंगा इन सभी मॉडल क्वेश्चन पेपर को परचेज करने के बाद आप सभी आपके एग्जाम में ए ग्रेड से पास होंगे, ये मेरा वादा है आप सभी से। और ये हवा हवाई बातें मैं नहीं बोलता हूं, इस बात को याद रखेंगे। ये सारे के सारे मिशन सी के सुपर अचीवर्स हैं जिन्होंने अपने एग्जाम को अच्छे ग्रेड से पास किया है। अगर आप भी इनके जैसे सुपर अचीवर्स बनना चाहते हो तो आप इस कोर्स को परचेज कर सकते हो और आप जो है अपने एग्जाम में अच्छे ग्रेड से आप पास हो सकते हो, ये मेरा वादा है। और यहाँ पे मैंने दो रिक्त जगह रखी हुई है, ऐसे बहुत सारे फोटोज है, मैं सभी के फोटोज, मेरे हजारों कैडेट्स हैं उनके फोटोज मैंने यहाँ पे नहीं लगाए क्योंकि भैया वो फोटो लगाने में ना बहुत समय चला जाता है, नहीं तो फोटोज ही दिखाता रहूंगा, किसी दिन दिखाऊंगा आपको।
तो ये सारे स्टूडेंट है और यहाँ पे मैंने दो जगह रिक्त रखी हुई है। अगले साल यहाँ पे आपका भी फोटो आ सकता है अगर आप इस कोर्स को परचेज करोगे और आप परफॉर्मेंस अगर अच्छा दिखाते हो तो नेक्स्ट ईयर आपका भी फोटो आ सकता है। ओके, तो चलिए बिल्कुल अगर आप इंटरेस्टेड हो तो इस कोर्स को परचेज कर सकते हो, इंटरेस्टेड नहीं हो तो कोई बात नहीं है भैया, किसी को फोर्स नहीं है। तो इतने देर तक आप सभी वीडियो के साथ बने हो तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद, ठीक है। तो ऐसे ही हमेशा बने रहना वीडियो के साथ और आज की इस क्लास को लाइक भी कर देना, ठीक है। सभी के चार्ट्स पढ़ रहा हूँ भाई, क्या चल रहा है चार्ट बॉक्स में। ओके, तो होमवर्क तो मैंने आप सभी को दिया है और आप चाहते हो कि ऐसी वीडियोस आप और देखो तो मैंने प्लेलिस्ट के बारे में भी बता दिया है, ठीक है। तो रात वाली क्लास चलेगी 7 बजे, रात वाली क्लास चलेगी भैया 7 बजे, ओके, 7 PM। तो 7 PM वाली बेसिक क्लास में आपको आ जाना है। ओके, चलिए, तो यहाँ पे कुछ देर बाद वीडियो आ जाएगी, उन वीडियोस को देख लेना, बहुत हेल्पफुल वीडियोस है आप सभी के लिए। तो बिल्कुल मिलते हैं कल वाली क्लास में, तब तक के लिए, यानी कि रात वाली क्लास में, तो तब तक के लिए टाटा बाय बाय सायोनारा अलविदा। आपका कीमती समय निकालकर वीडियो देखने के लिए शुक्रिया। मिलता है दोस्तों अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।